नमस्कार दोस्तों, तो कैसे आप लोग। तो अगर आपने रिसेंट कोई नया लैपटॉप लिया है, अगर वो लैपटॉप स्पेशली lenovo का लैपटॉप है और वो लैपटॉप लेने के बाद अगर आपने हार्डवेयर का सभी के सभी ड्राइवर को अपडेट किया है, तो ड्राइवर अपडेट करने के अगर तुरंत बाद आपके लैपटॉप के जो टच बार अगर वो डिसेबल हो गया है, तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि दरअसल इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना चाहिए। क्योंकि दरअसल रिसेंटली मैंने Lenovo IdeaPad Gaming 3 नाम का एक लैपटॉप लिया था और वो लैपटॉप लेने के बाद पहला तो उसमें ओरिजिनल विंडोज प्री इंस्टॉल्ड है, तो मैंने विंडोज के सभी के सभी ड्राइवर अपडेट किया। उसके बाद एक ओरिजिनल एंटीवायरस इंस्टॉल किया जिसके मदद से मैंने बाकी सभी के सभी ड्राइवर को अपडेट किया। तो फिर उसमें एक वाईफाई का इशू हो रहा था। फिर उसके बाद मैंने ड्राइवर बूस्टर नाम का एक ड्राइवर अपडेटेड ऐप इंस्टॉल करके जो भी और ड्राइवर्स थे वो सभी के सभी मैंने अपडेट किया। वो अपडेट करने के बाद जो इंटरनेट का इशू वो तो ठीक हो गया, लेकिन अचानक जो टच पैड वो डिसेबल हो गया और वो टच पैड को डिसेबल करने का कोई भी ऑप्शन आपको गूगल पे नॉर्मल सर्च करने से नहीं मिलेगा। तो टच पैड को फिर से एक्टिवेट करने के लिए क्या प्रोसेस आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा, मैं आपको इस वीडियो में यही चीज दिखाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना कोई वक्त के बाद। आज का वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप GADGET WORLD चैनल पे नए हैं और ऐसे वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो GADGET WORLD चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो जैसे कि इस पिक्चर वन पे देख सकते हैं, मैंने ड्राइवर बूस्टर से सभी के सभी ड्राइवर अपडेट किया। ड्राइवर अपडेट करने के तुरंत बाद जो टच पैड वो डिसेबल हो चुका है। तो इसे सॉल्व करने के लिए आपको डिवाइस मैनेजर ऑप्शन पे जाना पड़ेगा, जो कि दरअसल कंट्रोल पैनल के अंदर है, या फिर मैं इस पिक्चर में जो दिखा रहा हूँ डिवाइस मैनेजर, बस आपको ये टाइप करना पड़ेगा और एंटर कीजिए। डिवाइस मैनेजर पे जाने के बाद आप देख सकते हैं इधर कीबोर्ड के अंदर एक छोटा सा ऑप्शन है lenovo कीबोर्ड डिवाइस, इसमें येलो कलर का एक ट्रायंगल ऑप्शन है, इसका मतलब इस ड्राइवर में कुछ प्रॉब्लम है। उसके बाद आपको फिर से सर्च बटन पे जाना पड़ेगा। जाने के बाद आपको सर्च करना पड़ेगा क्रिएट ए रिस्टोर पॉइंट। इसे क्लिक करने के बाद जो सिस्टम प्रॉपर्टीज ऑप्शन आएगा वो बिल्कुल दिखने में ऐसा होगा। उसके बाद सिस्टम प्रॉपर्टीज के इस सिस्टम रिस्टोर ऑप्शन पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। सिस्टम रिस्टोर पे क्लिक करने के बाद choose a different restore point, इस ऑप्शन पे क्लिक करना। उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट करने के बाद उधर जो डिफॉल्ट में सिलेक्ट होगा उसे ही सिलेक्ट करके फिर से आपको नेक्स्ट करना होगा। ये करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा कि confirm your restore point drivers Windows SSD, उसके बाद फिनिश करना है। ये फिनिश करने के बाद आपको फिर से एक नोटिफिकेशन देगा कि one system started, system restore point can not be interrupted, do you want to continue, इसे आपको येस करना है। मतलब एक काम करने के बाद आप इसे रिस्टोर नहीं कर सकते। तो एक करने के बाद पांच से दस minute depending on your device एक काम हो जाएगा। एक काम होने के बाद आपको एक फाइनल ऑप्शन आएगा कि preparing to restore your system, ये ऑप्शन आपके पास आएगा। जैसे ये काम हो जाएगा आपका सिस्टम ऑटोमेटिकली एक बार रिस्टार्ट होगा। रिस्टार्ट होने के बाद गारंटीड आपका जो लैपटॉप का टच पैड वो काम करना शुरू कर देगा। वैसे अगर आपके पास lenovo का लैपटॉप है तो lenovo के लैपटॉप में ये वाला प्रोसेस तो हंड्रेड परसेंट काम करेगा। अगर lenovo के अलावा अगर दूसरे किसी ब्रांड के लैपटॉप में सेम प्रॉब्लम हो रहा है, आप बिल्कुल सेम प्रोसेस ट्राई करना। अगर वो ब्रांड का लैपटॉप भी सेम प्रोसेस के जरिए ठीक हो जाता है तो इससे मैं यही चीज समझ पाऊंगा कि सभी के सभी लैपटॉप में अगर टच पैड का कोई प्रॉब्लम होता है तो आपको सेम प्रोसेस इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो आज का वीडियो इतना, उम्मीद है आज के छोटा सा टिप्स और ट्रिक्स आपको पसंद आया होगा। वैसे फ्यूचर में अगर वैसे और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो GADGET WORLD चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो मिलता है अगली वीडियो में, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.